ब्रेक के बाद आपका स्वागत। आज हम बात कर रहे हैं विधानसभा सत्र आज से शुरू हुआ, लेकिन क्या वाकई में कांग्रेस और बीजेपी दोनों ही इसको ऐसे शस्त्र के तौर पे इस्तेमाल करना चाहेंगे कि 2018 में विपक्ष में जो भी हो, यानी कि प्रतिद्वंदी जो भी हो, उसको हराया जा सके? क्या यही वजह है कि अभिभाषण के दौरान ही कांग्रेस एक्टिव मोड में नजर आई और हो हल्ला इतना किया गया, अभिभाषण को पढ़ा हुआ मान लिया गया, लेकिन इस दौरान नेता प्रतिपक्ष नजर नहीं आए। अब हम आपको जरा सुनाते हैं कि किस तरीके से कांग्रेस दल के सचेतक गोविंद डोटासरा और संसदीय कार्य मंत्री राजेंद्र राठौड़ के बीच नोकझोंक हुई। दरअसल ये खाने काले कानून को लेकर हुई थी, जो एक कानून है जो इस बार इंट्रोड्यूस होना था लेकिन प्रवर समिति के पास है। जरा नोकझोंक सुनिए।
दूसरे विधेयक पर अध्यक्ष महोदय, जिसको काला कानून आप बता रहे हैं, वो, वो काला कानून तो तब बनता जब हम उसको कानून की संज्ञा में लेकर आते। ये ये अभी कानून है ही नहीं।
आप लाए किस लिए हो? अब लाए किस लिए हो?
ये ये प्रवर समिति में।
अब किस लिए लेकर आए हो?
आप तो ले ही आए थे, आपने तो कोई कसर थोड़ी छोड़ी थी, आपने कोई कसर थोड़ी छोड़ी थी।
असत्य बोल रहे हैं, असत्य बोल रहे हैं,
ला रहे हो आप?
ये तो भला हो इस जनता का, मीडिया का और प्रतिपक्ष का कि उन्होंने पुरजोर विरोध किया और आपको मुंह की खानी पड़ी।
आप उसी को ला रहे हो दोबारा? सारी दुनिया को दबाना चाहते हो उसके द्वारा।
आप तो ले ही आए थे।
मदन सिंह, आपसे मैं ये चर्चा आगे बढ़ाना चाहूंगा। जरा बताइए कि काले कानून को लेकर जो प्रवर समिति को भेजा गया था कि संशोधन इसमें होंगे, इस बार तो इंट्रोड्यूस नहीं हो रहा है।
देखिए, जिस कानून की आप बात कर रहे हैं वो कानून एक अध्यादेश था और जब प्रवर समिति को सौंपा गया विधानसभा सत्र के बाद में बयालीस दिन तक वो रहता है, उसके बाद में वो कानून नहीं है, अध्यादेश नहीं है।
जी
अब वो कानून प्रवर समिति के पास में है, तो इस समय तो वो कानून है ही नहीं। इस समय किसी भी प्रकार का एक सौ छप्पन दिन में मुकदमा भी दर्ज हो सकता है और अखबार छाप भी सकता है, उसके खिलाफ में कोई कार्रवाई होने भी नहीं है जैसा पहले होता था, यानी उस कानून इस समय वो कोमा में है कानून, इसलिए इस बात को अभी कुछ भी नहीं कह सकते।
जी
वो प्रवर समिति जब अपनी विवेचना के साथ में, जिसमें कांग्रेस के और सभी दलों के निर्दलीय भी सदस्य उसमें होते हैं, वो विवेचना करने के बाद में जो भी निष्कर्ष निकलेगा वो सदन के सामने रखेंगे और उसके बाद में राष्ट्रपति की मंजूरी के बाद में वो एक्ट बनता है। इसलिए इस समय वो कानून है ही नहीं, उसके बारे में चर्चा करना मैं सोचता हूँ कि कोई गंभीरता नहीं है।
जी। तो आप जिस तरीके से कह रहे हैं कि अब वो है ही नहीं, तो मान ले कि उसको ठंडे बस्ते में डाल दिया गया प्रवर समिति को देकर।
वैसे वो प्रवर समिति विवेचना करती है, उसके गुण दोष के आधार पर चर्चा करती है, डिस्कस करती है, जिसमें सब सदस्य अपना दिमाग लगा करके उसको रखना है कि नहीं रखना है, क्या संशोधन करना है, वो सारा निष्कर्ष निकालने के बाद में पेश करेंगे सदन के अंदर।
जी। जी। जी।
वो हाउस में पेश होगा, हाउस में पेश होने के बाद में हाउस यदि पास करता है तो वो एक्ट बन, मतलब एक्ट बनने के लिए आगे जाएगा।
जी।
हाउस यदि पास नहीं करता है तो वहीं रह जाएगा।
ठीक है नंद किशोर जी, फिर बहस किस बात की थी, हंगामा किस बात का?
हद इस बात की है कि हठधर्मिता जिस कदर भाजपा में बढ़ी है, जिस कानून के प्रति सारे विधायक वकील, पत्रकार, मीडिया के सभी लोग, सब लोग खिलाफ हो गए। पूरा देशव्यापी आंदोलन का एक रूप सबने ले लिया था, जिसकी वजह से इनको मुंह की खानी पड़ी और वापस लाना पड़ा उस कानून को। उस कानून को ये क्यों लिए घूम रहे हैं आज, क्यों उसको पहले दिन विधानसभा के लेके आए, ऐसी क्या आवश्यकता पड़ गई, ऐसा क्या इनको डर है कि इनके खिलाफ एफआईआर दर्ज हो जाएंगी, इनके भ्रष्टाचार के मामले उजागर हो जाएंगे?
जी।
उस डर की वजह से बार बार उस कानून को लाना चाहते हैं जिसकी आड़ में बचना चाहते हैं। लेकिन मैं बताऊं, कांग्रेस ने ऐसी घोषणा भी कर दी है कि अगर आज ये कानून लाए और कल कांग्रेस की सरकार आती है तो इस कानून को वापस लेंगे। वैसे मैं प्रदेश की जनता की तरफ से आपको कह रहा हूं, जिस तरह का आक्रोश इस कानून के प्रति है,
तो सर कांग्रेस तो इसको पहले भी किसी और राज्य में इंट्रोड्यूस कर चुकी है, वहां समझ में नहीं आई चीजें।
उसका रूप अलग है, उसका मोड अलग है और हम उसका भी समर्थन नहीं करते। काला कानून जो आप बता रहे हैं वो किसी हाल में नहीं आना चाहिए और अगर इसको लाने की कोशिश की गई तो हम हर बार विरोध करेंगे और पुरजोर विरोध करेंगे।
जी। लेकिन प्रवर समिति में तो आपके भी नुमाइंदे हैं सर।
होंगे नुमाइंदे, मैं कह रहा हूं रखने की जरूरत ही क्या है, जब सारा प्रदेश इसका विरोध कर रहा है तो क्यों नहीं इसको हटा देते हैं, क्यों इसको बार बार ला रहे हैं?
जी।
क्या इनको ऐसा डर सता रहा है कि इनके भ्रष्टाचार के कारनामे सामने आएंगे, इनके खिलाफ एफ I R दर्ज होंगी? दो चार अफसर जो है वो सरकार को चला रहे हैं, पूरी भाजपा कह रही है कि चार अफसरों की वजह से हम डूब गए। अरे तो चार अफसरों को हटाने की आपकी ताकत नहीं है, लगाम आपके हाथ में है, घोड़े कैसे दौड़ाने हैं वो आपका काम है।
जी। ठीक है सर, पूरी बीजेपी का तो नहीं पता, लेकिन एक बयान हम आपको सुनाते हैं। दरअसल कांग्रेस और बीजेपी के बीच की टकरार तो आम बात होती है, लेकिन जब बीजेपी विधायक घनश्याम तिवाड़ी और संसदीय कार्य मंत्री राजेंद्र राठौड़ में नोकझोंक हुई तो वो कहां तक गई, ये हम आपको सुना रहे हैं, जरा सुनिए।
है।
मैं किसका बढ़ा रहे हो?
ये अधिकार सदन को है, सदन समय बढ़ा सकती है।
समाप्त हो गया बिल।
इसलिए अध्यक्ष महोदय, इन्होंने जो, इन्होंने जो इस अध्यादेश के अध्यादेश, इस अध्यादेश के माले, बारे में जब ये प्रवर समिति की रिपोर्ट आ जाए उसके बाद सदन विचार ले सकता है।
ये बिल, ये बिल अध्यक्ष महोदय, ये मैं आपसे निवेदन ये करना चाहूंगा ये बिल समाप्त हो गया अध्यक्ष महोदय।
जो चीज जिस पर प्रवर समिति ने अपना निर्णय दिया ही नहीं, उसकी आड़ के अंदर आप अनर्गल जो बातें चाहे जो उठाकर और मीडिया में सुर्खियां बटोरना चाहते हैं, मैं समझता हूं इस सीनियर मेंबर को शोभा नहीं देता अध्यक्ष महोदय।
जिस प्रकार के शब्दों का प्रयोग किया है ना, अनर्गल, अनर्गल तो आप और आपकी सरकार हो गई जिस प्रकार आप बोलते हो, शब्दों का प्रयोग करना जानते हो आप।
अध्यक्ष महोदय,
इसी, इसी सरकार के चुनाव निशान को लेकर सांगानेर की गली गली में गए थे मान्य सदस्य।
अध्यक्ष महोदय,
हाँ गए होंगे।
हाँ, इस, उसी, उसी मैनिफेस्टो में आप बनाया।
ये आपके मुख्यमंत्री जी ने इतना विरोध करना था, विरोध कर लिया छाती के बल पर।
आज जो सरकार आपके कहने से नहीं हुई, आप खींच उठाने की कोशिश कर रहे हो।
मदन जी जरा बताइए, कांग्रेस को छोड़ देते हैं, ये तो बीजेपी के विधायक हैं, कमल के सिंबल के साथ आए, फिर भी खिलाफत कर रहे हैं।
देखिए, विधानसभा में सबको अपना अपना बात रखने का पूरा अधिकार है, प्रत्येक सदस्य को पूरा अधिकार है, वो अपनी बात रखे। हाँ, संयमित भाषा में रखना चाहिए था, पार्टी लाइन के साथ चलना चाहिए था, लेकिन वो वरिष्ठ सदस्य हैं, उन्होंने कोई अपनी व्यथा रखी है।
सर पार्टी लाइन के साथ वो चले कब हैं?
मुझे कोई, मुझे, मतलब मैं एक बात बताऊं आपको, देखिए महरिया जी तो सदस्य हैं, वो इस बात को जानते हैं कि जो प्रवर समिति के साथ में पिछले सत्र में भेज दिया गया, वो पेंडिंग है तो वो तो रखना ही पड़ेगा सदन के अंदर। आप उससे भाग नहीं सकते। कैसे नहीं रखोगे आप? जो प्रवर समिति के पास में आपने भेजा और अगले सत्र के अंदर पेश किया जाएगा, वो रिपोर्ट पेश करेगी, जब ये रखा है तो तो पेंडिंग है। तो पेंडिंग तो आज निश्चित रूप से रखना पड़ता है। ये आपको परंपरा तो मालूम है, इसलिए आप इस पर ऐतराज मत करिए। वो ऐतराज करने लायक नहीं है। अब जब चर्चा है तब आप ऐतराज कर लेना, जो कुछ भी करना है इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है।
जी।
जब रखा गया प्रवर समिति को दिया तब भी आप सदन के सदस्य थे, और वो जो पेंडिंग है वो भी नहीं रख
तो वो तो उसी दौर से मांग कर रहे हैं कि इसको निरस्त किया जाए, खत्म किया जाए।
निरस्त पहले नहीं, किसी का अधिकार नहीं है हुक्म। मैं एक बात आप समझ लीजिए कि निरस्त तो सदन ही कर सकता है, सदन ही, सदन ने ही दिया प्रवर समिति को तो सदन ही निरस्त कर सकता है, किसी व्यक्ति के या सरकार के हाथ में नहीं है।
जी।
सदन सबसे बड़ा है, सदन महत्वपूर्ण है, सदन ही इसको निरस्त करेगा जो कुछ भी करना है।
जी।
इसलिए सदन के अंदर तो पेश करना जरूरी था।
ठीक है, श्याम सुंदर जी, श्याम सुंदर जी, सर जिस तरीके से काले कानून को लेकर ये आज भी बहस शुरू हुई, माना जाए कि बजट सत्र में इसका भी और रंग दिखाई देगा?
देखिए विजेंद्र जी, दो कानून आए थे हाउस में दंड विधियों के तहत, एक अड़तीस था, एक उनचालीस था। दोनों प्रवर समिति को जल्दबाजी में सौंप दिए गए। पहले वाले अड़तीस पे तो पांच बैठकें हो चुकी आज, क्योंकि गृह मंत्री जी बता रहे थे कि पांच बैठकें हो गई।
जी।
दूसरा वाला कानून, क्योंकि अध्यादेश तो समाप्त हो गया बयालीस दिन में जो मदन जी कह रहे हैं, लेकिन क्योंकि कानून जो दूसरा वाला उनचालीस नंबर है, जिसे काला कानून कहा जा रहा है, जिसमें दो साल का जेल का प्रावधान भी है, वो आज हाउस की प्रॉपर्टी है। अगर आज सरकार समय बढ़ाने के लिए प्रस्ताव लाई थी तो आज ये भी कह सकती थी कि प्रवर समिति से रिपोर्ट बीच में लेकर के कहते कि इस पर कोई विचार विमर्श नहीं होगा, हम वापस लेते ये प्रस्ताव, क्योंकि एक तो सचेतक है, उप सचेतक, ये तो खुद बता सकते हैं कि इनकी पार्टी के जो घनश्याम तिवारी जी सदस्य हैं, क्या कार्रवाई करने का प्रस्ताव ला सकते थे? ला सकते हैं ना, पहले भी ला सकते थे, अब नहीं ला पाते, क्योंकि इनको पता है कि उस कानून में क्या चीज़ थी, क्या कमी रही, उसके कारण ये किस प्रकार की स्थितियां पैदा हुई।
जी।
इनको खुद को पता है कि सारी विरोध के बावजूद आज भी वो तो हाउस की प्रॉपर्टी है, आपने खुद ने उसको दिया है, प्रवर समिति का है। ये बात सही है कि कानून नहीं है, वो विधेयक है, विधेयक पारित होगा तो राष्ट्रपति जब मोहर लगा देंगे तो कानून बनेगा, लेकिन आप उसको, आपकी इच्छा तो है, इसलिए आपने समय बढ़ाने का समय दिया है और आज हाउस ने पास भी किया है कि आगामी सत्र के पहले सप्ताह में उसको रखा जाएगा, दोनों को रखा जाएगा, ये तो तय हो गया ना आपके।
जी।
आप उसमें क्या करते हैं, उसकी रिपोर्ट रखी जाएगी। अगर प्रवर समिति कहेगी भाई इस कानून को समाप्त कर दिया जाए, इस पर विचार नहीं किया, यदि इसके स्वरूप को बदल करके रखा जाएगा उस पर क्या आएगा, ये क्योंकि प्रवर समिति का अधिकार है और
तो सर इसके लिए कोई बैठक हुई भी है नहीं हुई अभी तक?
मना कर दिया ना। इस पांच बैठ के आपने जो अड़तीस नंबर कहा था, जिसमें जो गंभीर किस्म के अपराधी हैं उसको न्यायालय में लाने के बजाय वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से वो प्रक्रिया चल रही थी, वो रुक गई।
जी।
इनकी जल्दबाजी में आप देखो उसके ऊपर कोई विरोध नहीं था, ना कांग्रेस का ना था इनका था, लेकिन क्योंकि इनकी इच्छा ये थी कि दोनों कानून दे दिए जाए जिससे कि अस्तित्व में रहे, इसलिए क्योंकि मन में ये तो है सरकार के कि कानून आए बदल के आए, महाराष्ट्र वाले पैटर्न को लाना चाहते हैं, ये कहते हैं कि, कि भाई कांग्रेस ने मिलकर के महाराष्ट्र में पारित किया, तो ये चीज़ें हाउस में जिस प्रकार आज घनश्याम तिवारी क्या विरोध कर रहे थे, गलत विरोध नहीं कर रहे थे, उनके तो वो, वो बताना चाह रहे थे सरकार को कि सरकार की नीयत क्या है।
जी।
अब अब क्योंकि वो सदस्य हैं, सदस्य होने के नाते बोलने का अधिकार है, लेकिन वो पार्टी लाइन से बंधे हुए नहीं है, इसलिए।
जी। ठीक है गिरिराज जी, जरा बताइए कि जब कांग्रेस इसको महाराष्ट्र में ला सकती है, इंट्रोड्यूस कर सकती है, तो राजस्थान में आ जाएगा तो समस्या क्यों होती है?
देखिए, महाराष्ट्र में जिस पैटर्न पे लाया गया है उसमें और राजस्थान में बहुत बड़ा अंतर है।
ठीक है, यानी कि आप ये कह रहे हैं कि यानी कि आप ये कह रहे हैं कि अगर महाराष्ट्र पैटर्न पे राजस्थान में आ जाएगा तो कांग्रेस समर्थन करेगी।
जैसा जैसा सुनिए सुनिए, मैं बताऊँ आपको कि जब पूरे राजस्थान ने नहीं पूरे देश ने विरोध किया इस कानून है और ने किया, लेकिन लेकिन सुनिए, नहीं नहीं उसके बाद नहीं सुनिए, आप आप सुनिए एक मिनट मेरी बात।
सर हमने भी किया था, हमने भी किया था, लेकिन मेरा सवाल आपसे अलग तरीके का है। मेरा सवाल यह है कि अगर सर बताइए ना जरा, अगर महाराष्ट्र पैटर्न पे राजस्थान में आएगा तो समर्थन करेगी कांग्रेस?
हाँ मैं नहीं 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 महाराष्ट्र महाराष्ट्र पैटर्न का मैंने पढ़ा नहीं है, मैंने देखा नहीं है महाराष्ट्र पैटर्न का क्या है वहाँ, लेकिन राजस्थान का जो काला कानून जिसको कहा गया था, श्याम सुंदर जी ने अभी बताया कि सरकार की नीयत में खोट है।
जी।
सरकार जो है येन केन प्रकारण जो है उसको किसी भी रूप में लागू करना चाहती है और ये चाहती है कि ये जो है पूरी व्यवस्था जो है वो एकदम जो है हमारे कंट्रोल में आ जाए, कोई सरकार का भ्रष्टाचार उजागर नहीं करे, किसी अधिकारी का भ्रष्टाचार उजागर नहीं हो, उसको संस्थागत करने के लिए सरकार की नीयत खराब है।
जी।
और सरकार की नीयत खराब होने के कारण ही आज जो हंगामा हुआ, नंद किशोर जी ने जो कहा कि सरकार की अगर नीयत साफ है, सदन की प्रॉपर्टी है, तो ये प्रस्ताव क्यों नहीं ले आते उसको और प्रस्ताव लाके उसको समाप्त क्यों नहीं कर देते?
जी।
अध्यादेश तो बयालीस रोज बाद समाप्त हो गया, लेकिन चूँकि आपने
तो सर इसके लिए विपक्ष को, नेता प्रतिपक्ष को जरा बुलाइए विधानसभा में।
नहीं, नेता प्रतिपक्ष तो आ जाएँगे, लेकिन सरकार की नीयत तो साफ हो, सदन में बहुमत तो सरकार का है, सरकार ने सदन ने ही तो तय किया,
जी। तो बहुमत के साथ अगर वो चाहती तो पास करा लेती।
नहीं तो वो किया नहीं इन्होंने, इन्होंने यही तो किया चार साल के अंदर, इन्होंने चार साल में विपक्ष की आवाज को दबाने का पूरा ताकत से कोशिश की, विपक्ष की आवाज तो
कहाँ किया? नहीं किया।
अब सर विपक्ष की आवाज तो दबेगी ना, अगर नेता प्रतिपक्ष अंदर नहीं होंगे, पूर्व मुख्यमंत्री अंदर नहीं होंगे, अगर आवाज उठाने वाले, नुमाइंदगी करने वाले ही विधानसभा में नहीं होंगे तो आवाज तो दबेगी।
सुनी नहीं। अच्छा, विपक्ष ने नहीं, विपक्ष ने नहीं नहीं, विपक्ष ने जब चार साल से नहीं थे क्या, सुनी क्या सरकार ने? सरकार तो सुनना ही नहीं चाहती है। प्रवर समिति को देने के लिए विपक्ष से पूछा था क्या?
सर तो
सदन ने फैसला किया खुद
पूछा था।
संदेश क्या देना चाह रहे हैं कि
ने, और ये खुद ने तय कर लिया कि प्रवर समिति को दिया जाता है।
ठीक है गिरिराज जी, आप ये कह रहे हैं कि विपक्ष की सुनते नहीं है।
हाँ बिल्कुल, ये तो अहंकार के अंदर है, ये तो
ऐसा है।
दूसरा मतलब इसका यह निकालेंगे राजी कि विपक्ष इस इस तरीके से विरोध करता ही नहीं कि सरकार पर फर्क पड़े।
बहुमत का दुरुपयोग कर रहे हैं, विपक्ष को विपक्ष को बात रखने का अवसर ही नहीं देते।
एक छोटे से ब्रेक के लिए यहां पर रुकना पड़ रहा है, लेकिन क्या वाकई में सिस्टम को अपने हाथों में लेने के लिए सरकार ये सब कुछ लाना चाह रही थी? ये सवाल इसलिए क्योंकि पूरा सिस्टम अलवर, अजमेर और मांडलगढ़ में सरकार के हाथ में ही था। वहां पर तमाम मंत्री भी उतारे गए थे, लेकिन फिर भी वहां से कांग्रेस जीतती है। मतलब सिस्टम और बाकी चीजें जनता के हिसाब से चलती हैं, क्योंकि सरकार जनता के हिसाब से चलती है। एक छोटे से ब्रेक के लिए यहां पर रुक रहे हैं, लेकिन आप कहीं मत जाएगा। ब्रेक के बाद हम आपसे ये आपको बताने की कोशिश करेंगे कि इस बजट सत्र में अब आगे क्या होने वाला है और क्या वाकई में आपके लिए कोई ऐसा बिल है जो आपकी जिंदगी को थोड़ा आसान कर देगा। छोटे से ब्रेक के बाद जल्द लौटेंगे।
कांग्रेस हर तरीके से, चाहे विकास के मुद्दे हो, चाहे रोजगार के मुद्दे हो, चाहे किसानों के मुद्दे हो, उन मुद्दों को लेकर सरकार को घेरेगी और सरकार इस विधानसभा में अपना क्या पक्ष रखती है, ये बजट जो है वो देखने वाला और हंगामेदार रहने का पूरा उम्मीद है।